हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आपका भाई लेकर आया है न्यू job ki khabar. तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कर देना। एंड अगर आपको ये चैनल पर वीडियो हेल्पफुल लगे तो आप ये चैनल को इजीली सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो सके। चलिए ये रिक्रूटमेंट के बारे में डिस्कस करते हैं। DRDO की तरफ से 2023 के latest notification यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है। डिटेल में डिस्कस करने वाली है इस वीडियो के अंदर, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना, जब भी आपके सभी क्वेश्चन एंड डाउट यहाँ आपके क्लियर होने वाले। इस रिक्रूटमेंट के अंदर आईटीआई वाले, डिप्लोमा वाले, engineering student and other graduate वाले यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले। सबसे पहले हम इसकी शॉर्ट नोटिफिकेशन को रीड आउट कर लेते हैं और इसकी जो अप्लाई करने का लिंक है वो भी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। आप वहाँ से जाकर डायरेक्टली इस फॉर्म को इजीली अप्लाई भी कर सकते हैं। एंड अगर आपको इसकी डिटेल वाली नोटिफिकेशन को अगर आपको रीड आउट करना है तो आप Telegram Page को ईजिली ज्वाइन कर सकते हैं। एंड अगर आप Telegram Page को ज्वाइन करते हैं तो जो वीडियो हम अपलोड नहीं करते उसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ भी हम Telegram Page पर प्रोवाइड करते रहते हैं। तो इंटरेस्टेड कैंडिडेट Telegram Page को भी आप इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर शॉर्ट नोटिफिकेशन के बारे में सबसे पहले हम डिस्प्ले करते हैं। जो यहाँ पर आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है वो ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप इंजीनियरिंग के लिए यहाँ आपको 75 पोस्ट पे यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। डिप्लोमा अप्रेंटिसशिप में यहाँ आपको 20 वैकेंसी है। मैं आपको यहाँ कौन कौन से ब्रांचेज एलिजिबल है वो भी मैं आपको कंप्लीट डिटेल में डिस्कस करने वाला हूँ, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना। आईटीआई अप्रेंटिसशिप के लिए यहाँ आपको 25 पोस्ट पे यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। बीकॉम के लिए यहाँ आपको 10 वैकेंसी है। BSc chemistry, physics, math, electronics, computer के लिए यहाँ आपको 5 वैकेंसी है। बीए के लिए यहाँ आपको 5 वैकेंसी है। बीसीए के लिए यहाँ आपको 5 वैकेंसी और बीबीए के लिए यहाँ आपको 5 वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ आपकी 27 ईयर यहाँ आपकी मैक्सिमम एज लिमिट रहने वाली है और मिनिमम एज लिमिट यहाँ आपकी 18 ईयर यहाँ आपकी मिनिमम एज लिमिट रहने वाली है। रिलैक्सेशन आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से यहाँ आपको रिलैक्सेशन भी प्रोवाइड होने वाला है। एससी एसटी के लिए यहाँ आपको 5 ईयर का रिलैक्सेशन देखने को मिलने वाला है। ओबीसी एनसीएल के लिए यहाँ आपको 3 ईयर का रिलैक्सेशन है और जो कैंडिडेट पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में आते हैं उनके लिए यहाँ आपको 10 ईयर का रिलैक्सेशन भी देखने को मिलने वाला है। डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो बी बीटेक में कौन कौन से ब्रांचेस एलिजिबल रहने वाले हैं, डिप्लोमा में कौन कौन से ब्रांचेस एलिजिबल रहने वाले हैं, आईटीआई के अंदर कौन कौन से ट्रेड यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले, तो डिटेल में डिस्कस करने वाले। जिसमें ग्रेजुएट इंजीनियरिंग के लिए अगर आपके पास mechanical production, industrial production engineering से अगर आपके पास बी बीटेक है तो आपके लिए यहाँ आपको 30 वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। एरोनॉटिकल एरोस्पेस इंजीनियरिंग के लिए यहाँ आपको 50 वैकेंसी है। इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए यहाँ आपको 10 वैकेंसी है। कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए यहाँ आपको 15 वैकेंसी है। मेटलर्जी मटेरियल साइंस के लिए यहाँ आपको 4 वैकेंसी और सिविल इंजीनियरिंग के लिए यहाँ आपको 1 वैकेंसी है। इंजीनियरिंग में यहाँ आपको 75 पोस्ट पे यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। मिनिमम एज लिमिट यहाँ 18 है और मैक्सिमम यहाँ आपकी 27 ईयर यहाँ आपकी मैक्सिमम एज लिमिट यहाँ आपको देखने को मिलने वाली है। और जो यहाँ आपकी एज लिमिट काउंट होने वाली है वो 16 मार्च 2023 से आपकी एज लिमिट काउंट होने वाली है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो अगर आपके पास बी बीटेक है इन ब्रांचेस में तो आप यहाँ पर इजीली अप्लाई कर सकते हैं ग्रेजुएट इंजीनियरिंग पोस्ट के लिए। जो हम डिस्कस करने वाले graduate apprenticeship training non engineering के लिए मैंने आपको शॉर्ट नोटिफिकेशन में भी डिटेल में डिस्कस करा कि किसके लिए यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। बीकॉम के लिए, बीएससी के लिए, बीए के लिए, बीसीए के लिए और बीबीए के लिए यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है।
नॉन इंजीनियरिंग के लिए टोटल यहाँ आपको थर्टी पोस्ट पे यहाँ आपको वैकेंसी देखने को मिलने वाली है, जिसमें डिप्लोमा इंजीनियरिंग की बात करें तो अगर आपके पास डिप्लोमा है मैकेनिकल में, प्रोडक्शन में, टूल एंड डाई डिजाइनिंग में, तो आपके लिए यहाँ आपको टेन वैकेंसी है। इलेक्ट्रॉनिक्स में अगर आपके पास डिप्लोमा है तो आपके लिए सेवन वैकेंसी है। कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में अगर आपके पास डिप्लोमा है तो आपके लिए यहाँ आपको थ्री वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। और आईटीआई की बात करें तो आईटीआई में कौन कौन से यहाँ पर ट्रेड आपको देखने को मिलने वाली है, तो जो कैंडिडेट का आईटीआई मैकेनिक से हुआ उनके लिए यहाँ आपको थ्री वैकेंसी है, फिटर के लिए फोर वैकेंसी है, टर्नर के लिए थ्री वैकेंसी है, इलेक्ट्रीशियन के लिए थ्री वैकेंसी है, वेल्डर के लिए टू वैकेंसी है, शीट मेटल वर्क के लिए टू वैकेंसी है। पर आपको कंप्यूटर ऑपरेटर जो भी आपका कोपा है उसके लिए यहाँ आपको एट वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में इस पोस्ट के लिए जो है अगर आपके पास आईटीआई इन ट्रेड में तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। आईटीआई के लिए यहाँ आपको टोटल वैकेंसी की बात करें तो ट्वेंटी फाइव पोस्ट पे यहाँ आपको आईटीआई के लिए वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। टोटल यहाँ आपको 150 पोस्ट पे यहाँ आपको ये वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। इस रिक्रूटमेंट के अंदर एक क्राइटेरिया है कि जो भी कैंडिडेट का अगर जो भी आपका ग्रेजुएट है या डिप्लोमा है या अगर आपका I T I two thousand twenty, two thousand twenty one and two thousand twenty two में अगर आपका कंप्लीट हुआ है तो ये आप इस रिक्रूटमेंट के लिए यहाँ पर एलिजिबल रहने वाले हैं। और इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन की पीडीएफ मैं आपको Telegram Page पर प्रोवाइड कर दूंगा। जो भी कैंडिडेट इस रिक्रूटमेंट के लिए अगर आप एलिजिबल है तो आप Telegram Page को ज्वाइन करके इसकी कंप्लीट नोटिफिकेशन को भी आप इजीली रीड आउट कर सकेंगे। और जो इसको अप्लाई करने का लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाकर डायरेक्टली इस एप्लीकेशन फॉर्म को इजीली फिलअप भी कर सकेंगे। सैलरी की बात करें तो जो भी candidate graduate, apprenticeship, B B tech की बेसिस पे अप्लाई करेंगे उनके लिए यहाँ आपको नाइन थाउजेंड पर मंथ के लिए सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। डिप्लोमा के लिए यहाँ आपको एट थाउजेंड है। आईटीआई कैंडिडेट के लिए यहाँ आपको सेवन थाउजेंड आपको पर मंथ के लिए सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। और जो कैंडिडेट नॉन इंजीनियरिंग के बेसिस पे अप्लाई करेंगे उनके लिए यहाँ आपको नाइन थाउजेंड आपको पर मंथ के लिए सैलरी प्रोवाइड होने वाली है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो diploma engineering and ITI जो नॉन इंजीनियरिंग है उसका जो यहाँ आपका सिलेक्शन प्रोसेस है वो academic qualification, merit, written test and interview के बेसिस पे यहाँ आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। जो भी अप्लीकेबल रहा डीआरडीओ की तरफ से उसके बेसिस पे आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। अप्लाई करने का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से जाकर डायरेक्टली इस एप्लीकेशन फॉर्म को आप इजीली फिलअप भी कर सकेंगे। इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो जो इसकी स्टार्टिंग डेट है वो ट्वेंटी फाइव फरवरी से एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। इसकी लास्ट डेट की बात करें तो सिक्सटीन मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। और जो यहाँ आपकी शॉर्ट लिस्टेड रहने वाली है वो सिक्स अप्रैल को यहाँ आपकी शॉर्ट लिस्टिंग लगने वाली है। और जो यहाँ आपका सिलेक्शन होने वाला है वो ट्वेंटी अप्रैल टू थाउजेंड ट्वेंटी three को यहाँ आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। इस तरीके से ये नोटिफिकेशन है। एंड अगर आपको इस तरीके से लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब की अपडेट या बी बी टेक या इंजीनियरिंग स्टूडेंट के लिए या डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए अगर आपको गोल्डन अपॉर्चुनिटी सबसे पहले देखना है तो आप ये चैनल को इजीली सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, ताकि जो भी न्यू वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन भी सबसे पहले आप तक प्रोवाइड हो सके। एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेशर फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि उनकी वीडियो भी ये हेल्पफुल हो सके।